राजधानी दिल्ली में शुक्रवार को कुरोनावारे संक्रमण के 113 नए मामले सामने आए और संक्रमण की दर 0.95 प्रितीशत दर्च की गई स्वास्ते विभाग के आंक्रों के अनुसार इस दौरान कोविड-19 से दो मरीज की मौत हो गई दिल्ली में अब तक संक्रमण के 20,296 मामले सामने आ चुके हैं और महामारी से 26,504 मरीजों की मौते हो चुकी हैं पिछले कई दिनों से दिल्ली में COVID-19 के नए मामलों में गिरावट देखी जा रही है विभाग ने अपने ताजा बुलिचन में बताया कि 9,815 मरीजों की जाच के बाद इन नए 102 मरीजों का पता चला शुक्रवार को डाजधानी में संक्रमण के 95,9 मामले सामने आये थे और संक्रमण की दर्श हुने दशमलों 96 प्रतीशत दर्श की गई थी ताजा बुलिचन के अनुसार दिल्ली में उपचाराधीन COVID-19 के मरीजों की संख्या 445 है बुलिचन में कहा गया है कि कुल 387 मरीज अपने घर में प्रतकवास में रह रहे हैं